गुड मॉर्निंग एब्रिवान आइम शेरेन एंड वाल्कम यू अल ओन दो फीशिल चानल ओफ एरी उडिशन स्टाडेस जित्ते असी एन दिना देविच लक्षमी कांधी पॉलिटी दी थेयरी नू बहुत डिटेल देविच कवर कर रहे हैं ति एन नू कवर कर दे हुए अ यानि की लाइन टू लाइन एक लाइन डिसकस कर रहे हैं सी लक्षमी कांधी पॉलिटी नू ति मैं तो नू पहला में क्या सिगा कि जदो भी तुसी एवले सेशन्स देखने हैं तो ट्राइ करना है कि लक्षमी कांधी बुक तवाडेस सामने पाई हुए ओके उदेविच कुछ में मिसनी करांगे और ये वाले सेशन तो अडेली इन्ने जाधा इंपॉटेंट है एक इसे पर्टिकुलर इग्जाम दी गलनी है तुसी इंडिया दे किसे वी एग्जाम दी त्यारी कर रहे हो ना और अगर उस देविच पॉलिटी एक पाठ है था ये वाले सेशन त आम लक्षमी कांथ और इसने जो हैडिंग है दाट इस राइट तु कॉंस्टिटूशनल रेमेडीज शुरू करने हैं फिर आज दे सेशन लू और अर्टिकल थर्टी टू सभी दान दे विच जिन्नी इंपॉर्टेंस रख द हैं और नी तो जाधा इंपॉर्टेंस इवन स काफी सारे कोईशन आर्टिकल थर्टी टू नाल रिलेट करके पुछे जान दे हैं इसलिए अजना सेशन तो आडेली बहुत ही जाधा इंपॉर्टेंट होन वाल है क्योंकि इसे सेशन दे विच असी आर्टिकल थर्टी टू पढदे पढदे रिट्स पारे भी गल करांगे ते रिट्स देविचो भी काफी सारे कोईशन बन जान देने ओराइट कर्दे चुरू आर्टिकल थर्टी टू दाट इस राइट two constitutional remedies असी सारे काफी दिना तो काफी सारे section दे विच काफी सारे lectures देश देविच नागरिकान फंडामेंटल राइट्स मिले हो इने डिटेल असी पहले कर चुकिया जे मालो एवले फंडामेंटल राइट्स सिर्फ साढ़े कोई वी मेरे नाकी जानouse जीदा दिल कर दा किसे दे फंडामेंटल राइट नू घथा स्छी यूट Generally बिल्कुल meaningless हुन्दे, worthless हुन्दे, useless हुन्दे, as we all know, right? क्योंकि यह नो नो एन्फोर्स करने जो तो machine दे ही नी होनी सी, लोग का नो किसे दा डर ही नी होना सी, डर तो भीना इंसान का अट्टी कोई काम करता है, ठीक है? इस करके साड़े सविदान दे वी चंग, ए प्रॉपर तरिक्ये देनाल एंशोर किता गया, कि साड़े सिटिजन्स नो जिनने भी फंडामेंटल राइट्स देते गए है, उनना नो चंगी तरह एन्फोर्स भी करवाया जा सके, ता कि कोई किसे दे फंडामेंटल राइट्स न आर्टिक्ल थाटी-टू नो फंडामेंटल राइट रख्धा गया है, नो पता ही आ कि आर्टिकल थाटी-टू वी सडे फंडामेंटल राइट्सल दे अंडर रियांत्स बारह तो retro पैंटती तक अगर।क, ऑन पत्ती दे विची फॉल करेगा, ठीक है," ठीक है कि fundamental rights दी रख्या करना वी अपने आप दे विच एक fundamental rights है ठीक है ऐसे करके सड़े जड़े fundamental rights है गया है और रियल बंदे ने उनने क्या कि अगर सड़े सवी दांदे विच्चो आर्टिकल 32 नों से हटा दिये खतम कर दिये तफिर सड़े constitution दी होंद दा कोई मतलब भी नहीं रहा जन्दा ओ केंदे हैं कि आर्टिकल 32 सड़े constitution दा सब तो important article है उनने एथो तक भी क्या दिता कि आर्टिकल 32 सड़े constitution दा heart है और सोल है यानि कि दिल है और आत्मा है ओके हुन एवी प्रशन काफी वार पुच्छा गया थे बहुत इंपॉर्टेंट है नू याद रखना कि सड़े constitution दा heart and soul डॉक्टर बीयार अंबैदकर ने केड़े आर्टिकल नू बोले है थर्टी टू नू ऐसे क्वेश्चन नू को माफिरा के पुच्छा जा सकता है और राइट होने तो से बिल्कुल भी सड़े constitution दा heart and soul किसनी क्या फिर तो अड़ा आंसर बीयार अंबैदकर आएगा ताई दुन्नू चीजा अलाग लाग हैगी है और नू अलाग लाग तुसी याद रख लेना ओके ओर्राइट इस तो बाद अगे गल कर देयां नेक्स पॉइंट है याद इस बेसिक फीचर ओफ दे इस पॉंस्टिटूशन जड़ी सड़ी सुप्रीम कोट आ तो नू पता है अलग लग टाइम देऊपर केसी जान अलग लग टाइम देऊपर सड़ी सुप्रीम कोट दस्दी है कि केडियां केडियां चीजा नू असी आजे की आर्टिकल 32 सड़े सविदा आंदे बेसिक फीचर देवीच काउंट हुंद है तो अड़ा आंसर क्यों हैगा बिल्कुल एनू बेसिक फीचर देवीच सड़े सुप्रीम कोट वल्लों गिनया जा चुके हैं गया यानि कि अमेंडमेंट मेंट देन आलवी तुसियां अगे चल देयां इसते विच दिते गए चार प्रोविजन दे बारे विच गल कर देयां फंडमेंटर राइट देवीच चार प्रोविजन केड़े केड़े शामिल किते गए हैं सब तो पहले चीज़ किया है दराइट तु मूव टु दा सुप्रीम कोट यानि कि अगर कोई सब्सक्राइट नुक्सान पहुंचांदा है तो अग्डे कोलो ए राइट है तो अग्डे कोले पावर है गी है कि तुसी डेरेक्ट निच्चे वाले हैं सारियां कोट्स लो छड की डेरेक्ट सुप्रीम कोट देविच जा सकते हैं ठीक है और उथे जाके अपील कर सकते हो सुप्रीम कोट देको लो की राइट होएगा उन देको लो ए पावर होएगी कि यो अप्रोप्रियेट प्रोसीडिंग नुँ फोलो करे तांकि नाग्रिकांदे जिड़े फंडामेंटर राइट से गया है उन्नानों कोई नुक्सान ना पहुंचा सके ठीक है जी समझ आया यानि कि अगर तो अड़े कोई भी परसन फंडामेंटर राइट नुन नुक्सान पहुंचानद है ता तुसी डिरेक्ट किते जा सकते हो सुप्रीम कोट उन सुप्रीम कोट पहना इहें डिसाइड करेगा कि वैदर फंडामेंटर राइट देंडर फॉलो कर भी रहाया या ठीक है अगर उन्हों लगदा है कि येस परसन फंडामेंटर राइट नुक्सान होया है ता फिर उप्रोसीडिंग फॉलो करेगा ति सुप्रीम कोट उस दे लही रिट्स इशू कर सकते है इस पर आनवले टाइम दे वीच जिद्दा ही ये वाला लेक्चर अग्य रग्य व अगर तो पुच्छा जाए कि हाई को पावर जड़ी मिली है तो अटना अंसर होएगा आर्टिकल 226 तहुन की सदे सभी दान दे विच केवल सुप्रीम कोट एंड हाई कोट दी गल किती है जड़े फंडामेंटर राइट्स नू लेके आ सकते है नहीं उस दे नालनाल एक च कहती होई है कि अगर पारलेमेंट चाहे तऺ स्मुक्रीम कोट और हाई को तो बिना किसे होर कोट नूवी बोल सकथी बीज़ीन तो बीज़ी पावर दे सकथी हुए तो आज तक कुछ भी नहीं होया ठीक है इस तो बाद एक चीज हो अगर तो नहीं पुछा जंद है कि एहे जड़े राइट है एक ही एपसोल्यूट है यानि कि तुसी जदो भी तो अड़े फंडामेंटल राइट नो नुक्सान होया तो उसी सिद्धा सुप्रीम कोट्च हमेशा ही जा सकते हो कि एद उपर कोई चेक नहीं लगेगा एद उपर कोई बैलेंस नहीं होएगा तब बिलकुल भी नहीं एंदे उपर वी चेक लगाया जा सकते है इसनों भी सस्पेंड किता पता होना चाहिए एहो जे केड़े केड़े टाइम हुंदे ने जदो तो अड़ा एवाला राइट कि उसी सुप्रीम कोट्च फंडामेंटल राइट भी रख्या देली अपील करो उसनों सस्पेंड किता जा सकते है ता एह हुंदा है जदो सड़े देश ते विच नैशनल लगी होए ठीक है नैशनल एमर्जेंसी दे दोरान सड़े प्रेसिडेंट नू ए अधिकार एहे राइट प्रापत हैगाव है कि ओहो तो अड़े इस राइट नू इस अधिकार नू सस्पेंड कर सकते है कि तुसी फंडामेंटल राइट नू एन फोर्स कराउं देली किसे क कोट को जाओ यानि कि कदो सिरुफ और सिरुफ नैशनल एमर्जेंसी दे दोरान ताहुनसा नू यह पता चाल गया कि सुप्रीम कोट नू बोहाँ सारिया ही पावर्स में लगी है साधे फंडामेंटल राइट नू प्रिजर्व करन देली है ना इससे करके सुप्रीम कोट कि बोलेया जान्द है that it is the guarantor and defender of fundamental rights this question is very much important ताह याद रखना कि किसनू fundamental right the guarantor and defender बोलेया जान्द है it is the supreme court okay जदो भी कोई इंसान fundamental right देली अपील है कि supreme court को गया चीक है ता मैं तुनू पहलना ही दस्या सी supreme court को पावर है पहलना हो यह चेक करेगी कि fundamental right दे अंडर अपील आ पावी सक दिया या नहीं आ सक दी ओके उन सुप्रीम को नू जदो fundamental right दी रख्या वास ते power मिल गी ताह जड़ी पावर है यह उनना दे केडिक जुडिस्टिक्शन में चाल्दी है वेरी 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 इंपोर्टेंट यह एगी ओरीजिनल जुडिस्टिक्शन देवी च्ट ठीक है पर एथे तुसी यह याद रख लेना यह वाइड जरूर है यानि कि उन्हों बहुत जादा पावर्ज मिलिया हो यह मैं सुप्रीम कोर्ट नू ठीक है जिन दिना लो fundamental right दी रख्या कर दिया है वाइडर है बाट exclusive नहीं है exclusive दा मतलब exclusive ताह हुंद है न कि सिरफ सुप अगे चल देया नेक्स सिगल करांगे आर्टिकल जड़ा 32 इस दा मीन पॉर्पस की है यह तो अनू गैरंटी देगा कि तो अनू सदे इंडिया दे विच फंडामेंटल राइट्स मिलनगे ही मिलनगे उन एथे यह वी समझना जुरूरी है कि आर्टिकल 32 दे विच जेड़ी तो अनू गैरंटी दित्ती गई है ना ए सिरफ और सिरफ एथे ओनली है देखो एवाला वर्ड याद रखना ओनली की देले मिले हुए है कल्ले फंडामेंटल राइट्स देले मिले हुए नहीं यानि कि सुप्रीम कोड देविच तुसी आर्टिकल 32 दे अंडर सिरफ फूर सिरफ फंडामेंटल राइट दी रख्या ली जा सक्दियो अगर एथ ओड़े वाइले ठुन दे अंडर सिरफ प्रीम कोड देविच जाके अपील नहीं कर सकते पहला तो अनू हाई कोड देविच जाना पाएगा इस तो बाद असी गल कर देया बहुत ही जादा इंपॉर्टेंट टॉपिक रिट्स ने बारे विच मैं तो नू की दस्या सी तड़े फंडामेंटल राइट नू नुकसान होया तुसी सुप्रीम कोड चले गए सुप्रीम कोड ने पहला देख्या कि ये फंडामेंटल कर देयो तस सुप्रीम कोड कुछ order and directions issue कर दे है नू ओरर ते direction नालनाल ही रिट्स नू इसू किता जांदा है ठीक है ति सुप्रीम कोर्ट जदो रिट्स इसू करेगा उन एह सुप्रीम कोड दी केडी जुडिस्दिक्शन में चाहेगा इस नू बोले जाएगा रिट वरंटों ठीक है है हुने थी देख्या कि सुप्रीम कोट एंड हाइप कोट नुए वलियां पावर्स मिलियां होई है पर 1905 तो पहला की हुन्दा सी गा सारियां हाइप कोट ने को लुए पावर नहीं सी सिर्फ तिन हाइप कोट सी कैलकटा बॉमबे एंड मेडरास पर आज द इस्चु करंदी पावर दे सकते हैं ठीक है एथिक क्वेशन हो रहा है जो कि काफी इंपोर्टेंट बनेगा अगर साथ कुल पुच्छा जाना है कि इंडिया ने रिट्स दा कॉंसेप्ट कितो लिया है आंसर होना चाहिदा है इंग्लिश लाओ तो यानि कि असी रिट्स द इंग्लिश लाओ दे अकॉर्डिंग और इजनली देखोगे था केवल क्राउन ही सी जिसनु एवला अधिकार प्रापत सिगा कि वह एदना दे ओर्डर ने इस्चु कर सकती सी ओके जिस तो मोनार्क दी प्रेरोगेटिव और एक्सता ओर्नेरी जडी पावर सी ओहो रिफ्ल कर लें दियां केड़े केड़े जीदे तो सन्वे पता चलेगा कि सुप्रीम कोट नूँ जेडिया रिट जुडिस दिक्शन दिया पावर्ज मिली है ओहाई कोट दियां जुडिस दिक्शन पावर्ज नालो किस तरह अलाग है गिया मैं ठीक है सब तो पहलना लिखे है सुप्रीम कोट जदो भी रिट इशु करेगी अर्टिकल 32 दे अंडर ता सिरफ और सिरफ फंदामेंटल राइटिस दे लहि एजनु इशु कर सकादी है यानि कि नोन फंदामेंटल राइटिस दे लहि रिट इशु कर सक्थी सुप्रीम कोट पर जदो power दियां कि अोन fundamental rights दे नाल नाल, non fundamental rights दे लेई भी रिट नु इश्यू कर सकती है, ठीक है, जिमिकी ordinary legal rights वगरा, तासा नू की पता चलेया, पहले point नू कले नू देखिये, ता Supreme Court दिया पावर्ज नेरो है गी है, हाई कोट नालो, ठीक है, जो दो सी ऐस point दे भी देखिया, fundamental rights नू, है ना, यानि की हाई कोट दी जड़ी jurisdiction है, ओ एक्थे सानू, वाइडर नजर आन दी है, Supreme Court दी नालो, पर जदो सी दूसरा point पढ़िया, Supreme Court can issue rights against the person or government throughout the territory of India, but high court can issue within its territorial jurisdiction, यानि की जदो सुप्रीम कोट रिट इशू करेगा, ता ओहो एक person दे against भी इशू कर सकते है, ते government दे against भी इशू कर सकते है, पर ओथी जदो सी high court देग दिया, ता high court भी individual नुमी रिट इशू कर सकते है, और government नुमी, पर एद विच एक चीज है, जो की Supreme Court नालो, निचे दिती गई है, कि ओट territorial jurisdiction दा बहुत जादा त्यान रखेगा, यानि example देखिए, कि जो साड़ी पंजाब दी high court है, ठीक है, अगर एनने कोई रिट इशू करनी है, ता हूँ दिल्ली देविच अगर कोई काम होया है, ता उसने लिए ये रिट इशू नहीं कर सकते है, पर अगर डेली गवर्नमेंट चाहे, ता पंजाब दे विच जड़ पावर है जदो कि पहले पॉइंट में जदो सी देख्या सी, ता हाई कोट को लो जादा पावर सी और सुप्रीम को लो कट सी, ठीक है, हुन चल देया, तीसरे पॉइंट वल, सुप्रीम कोट में नोट रिफ्यूज तू एक्ससाइज इट्स डिक्शन बाट हाई कोट में र अपील सुप्रीम कोट नोट एक्सेप्ट करनी ही पाएगी, ठीक है, और अगर उन्हों लगदा है कि फंडामेंटल राइट दे अंडर आ रहे है, ता ओथे मुकदमा चलेगा ही, सुनवाई होवेगी ही, ठीक है, ओथे ही, मानलो तो अड़ा फंडामेंटल राइट आहत हो तो इसी सुप्रीम कोट दी जगान दी उपर हाई कोट कोल गए, ता हाई कोट दी मर्जी है, अगर उचाहे ता तो अड़ी अपील नोट एक्सेप्ट कर ले, अगर उचाहे ता उन्हों रिजेक्ट भी कर सकता है, पर सुप्रीम कोट नोट एक्सेप्ट करना ही पाएगा, ते फैसला सुनाना ही पएगा ओ अर्जी नूँ इग्नोर नी कर सकती वैसे अज तक हाई कोट ने वी कदी इग्नोर नी किता पर कर सक्दा है ठीक है उन्दे को ले पावर है गी है ताहुनन सी एक्थ है ना दोने डिफ्रेंस देख ले हुनन सी वन बाई वन उन्ना रिट्स ब यानि कि अनु बाड़ी लिया आके दियो मैं तो नहीं एक्जैम्पल ना समझा दिया तो अच्छी तरह समझ आजेगी ठीक है मान लो किसे पर्सन हुना पुलिस वाले ने अरेस्ट कर लिया उन्नों कोई वारेंट नी दिखाया उन्नों कोई रीजन नी दस्या बस उन्ने कर तो चुक के ले गई ओके हुनों दे फैमिली तक नों नी पता कि सदे उस पर्सननू जड़ी पुलिस है किते लेके गई गई है केड़े जुन ज़ून पीच लेके गई है Πरिवार वाले उन्नों कुछ नहीं पता कि वैटा हुन वेयर अबाउट बारे पता करना चांदे है ताउं की कर सक्दे है एस केस्ते विच ओ डिरेक्ट जानगे सुप्रीम कोट कुल और ओथे हेबेस कॉर्पस दी जड़ी अपील है ओ करनगे क्योंकि ओना दे बेटे नू रोंग फुली डिटेन किता गया है ता सुप्रीम कोट की करेगी पुलिस ने करेट इशू करेगी कि उ फुलाने फुलाने परसन नू साड़े सामने ले अंदा जाए जे उन्ने अपराद किता है ता सुप्रीम कोट दे सामने उन्ने सुनवाई होएगी ते लड़के दा वी नाल ही पक देख्या जाएगा समझ रहे हो यानि कि एदा कोई जबरदस्ती किसे नू डिटेन करके नह जेकर मानलो केडियां केडियां था मैं जित्ते नहीं जारी किता जा सकता ओ देख रहने आओ के मानलो कि किसे परसन नू कानूनी तोर्द उपर किसे अपराद वे मामले देविच पूरे रूल्स नू फॉलो करके डिटेन किता गया ता उस दे अगेस्ट एवाली रिट इश सकती एंड जेकर कारण मानलो दिल्ली देविच है जिवे मैं तोनू पिछे वी एक्जामपल दिती सी ता फिर पंजाब दी हाई कोट हुन एस रिट नू फाइल नहीं कर सकती ठीक है एवाले ता ओ वले सारे खेतर सिगे जी देवे चे रिट इशू नहीं हो सकती अदर्वा ठीक है एक मांड ए ओडर कौन देगा एक कोट वलो किसे पबलिक ओफीशल दिते जानगी उन एंदी में तोनू पहले एक्जैमपल समझा दिया किस तरह ठीक है पबलिक ओफीशल नू पबलिक बॉडी नू कॉर्परिशन नू ट्रिबिनल नू गवन्मेंट नू किसे भी त ओफीशल ड्यूटीज नू सही तरह परफॉर्म नहीं करदा ता उन्ना नू ओन्ना ड्यूटीज नू परफॉर्म करन दिली ओडर दिते जानगे सधी कोट देवलनों ओके जी कि वो अपनिया ड्यूटीज नू सही तरह परफॉर्म करें मालनों कि तो अन्नू कोई एहो जी तो अदालत जेड़ी है उस पर्टिकुलर ओफीशियल नो रिट ऑर्डर करेगी कि तो अनू अपना काम सही तरी किनल करना पएगा ते एवाले जड़ी इंफरमेशन है एस इंसान नो दिती जाए क्योंकि अन्दा पब्लिक होना लीगल है ता फेर तो अनू ना चांदे होई उन तो अनू जेड़ी अपनी इंफरमेशन है गिया उह जरूर प्रवाइट करनगे उन ए रिट मैं तो नू पहले नहीं दास दिता किसे पब्लिक कॉर्परेशन किसे ट्रिबुनल या फिर सरकार एनना सारया दे अगेंस्ट ही जारी किती जा सकती है ठीके जी ता फिर इसन केड़े केड़े टाइम है जित्ते जारी नहीं किता जा सकता एवी देख लिए पहले चीजता है किये किसे प्राइवेट इंडवीजल या पर एक बॉड़ी दे अगेंस्ट इशू नहीं किती जा सकती ठीके जी दूसरा कोई वी डिपार्टमेंटल इंस्ट्रक्शन है गिय ठीक है टीचर हो प्रिंसेपल ने तो आनू डिपार्टमेंटल ओडर इशू किते कि तुसी एक हफ्ते दे अंदर अंदर बच्चेयां दी क्लासीज देवे च्टी एलेम खुद बनाके लगाओ ओके एक हफ्ते दा तो आनू टाइम दिता जानदा है पर तुसी किसे फिजिक या फिर फामली या किसे भी प्राब्लम दिख करकी एक हफ्ते देविच ओ कम पूरा नहीं कर सके ठीक है ता जड़ा प्रिंसिपल है ओ तो आडे अगेंस्ट एक डिपार्टमेंटल इंक्वारी ता भिठा सकता है ओ डिपार्टमेंटल लैटर ता इशू कर सकता है डिपार् अगर मानलो किसे पब्लिक ओफिशल दी एह हो जी जूटी है जेड़ी की मेंडेटरी नहीं है यानि अगर उचाहे ता ना करे तब फेर मेंडेटरी नहीं हो उनवाली ड्यूटी दे अगेंस्ट वी एवाली रिट फाइल नहीं होएगी इस्ते नालनाल कोंट्रेक्च्वल दे केस दे विच वी एवाले जी रिट है एननों मानेता नहीं मिलेगी जिमें की एक्जेंपल लेंदे हैं थे वी मालो तुसे अपना मकान बना रहे हो और तुसे एक दुकान वाले नू किहा कि मैं अपने मकान बनाने ले सारा मालना पाजी तो अड़ेकोल खरीदना है ठीक परसन ने अपनी ड्यूटी प्रफॉर्म नहीं किती एनने मैंनों जो प्रॉमिस किता सी पूरा नहीं किता ठीक है इस दे नालना जेडे स्टेट दे गोवर्नर्स हुंदे है चीफ जस्टिस ओंफ इंडिया साढ़े देश दे प्रेसिडेंट एनना दे विरुद्वी एवाल रिटनों फाइल नहीं किता जा सकता जेकर अपनी जुडीशियल कपैसिटी दे अनुसार काम कर दे गया है औके नेक्स है गिए जी प्रॉहिबिशन प्रॉहिबिशन दा जो लिटरल मीनिंग है वह हुंद है टू फॉर्बिड यानि कि हुन काम करन तो रोकन है जदो सी एंडे बारे देख देया एक केड़ी कोट किन्नों इशु करेगी ता इह हायर कोट जेडिया हुंदी है और किसे भी लोवर कोट या ट्रिबुनल वगयरा नों इशु कर सकती है मालो जेकर कोई हेटली कोट दे विच एहो जी केस दी सुनवाई हो लग जी जेडि की उस कोट दी जूडिस दिक्षन चांदी नहीं है ठीक है ता इस केस नों रोकन दे वास्ते फिर जड़ी उपर वाली कोट है एहे रिट इशु कर सकती है पिछले पेजते मैं तुनू पहला ही दासता कि जड़ी मैंडमस नों जारे किता गया सी ता कि काम किता जा सके पर अगर तुसी गल करोगे किसे administrative authority दी legislative bodies दी private individual दी या bodies दी ता एनना दी विरुद्ध एनना नो issue नहीं किता जा सक्दा अगली जड़ी रिट है ओ आ जान दी है जी certiorary rate ओके एननों देखिए पहले हैं दा literal मीनिंग देख दिया इस दा मीनिंग हुद्धा है to be certified or to be informed ठीक है ओल्राइट ता एदा मतलब है जदो असी पिछली रिट किती हना almost almost उसी कह सक्दियो prohibition and certiorary एनना देविच काफी जादा similarities हुँ दिया मैं यानि कि almost एको बर गिया लग दिया है पर एनना देविच changes है गे नहीं ओवासी देख लने है किद्धा ठीक है फरक किया है जदो असी गल किती सी prohibition rate दी ता उन्दे विच सुपीरियर कोट ने inferior कोट नू कम करन तो रोक्या सिगा है ना एही होया सिगा अजे order दिते है यानि कि कोट ने हले सुनवाई करन तो बाद फैसला वागेरा निल्या सी हले लेना सी decision लेन तो पहला ही जड़ी उपर वाली कोट सी ओने निचे वाली ना प्रीजा दे है ते मुकदमा चलना लग जान दा लोग दे वीच राइट उन्दा फैसला विच ले चुकी हुँदिया ते फिर हाई कोट जड़ी है ओ की करेगी ओ कहेगी कि तुसी ए वाला जड़ा फैसला लिया ए तो अडिज जुडिस जिक्शन दे अंडर है निसी ठ केड़े वाली सर्श्योररी ता एंदे विच फेज जड़ा लोग लो लो लेया गया फैसला है ओ हाई कोट की करेगी रद कर देगी और मुकदमा जड़ा आपने अंडर ले लेगी ओके हुन ए जड़ी रिट है ना सर्श्योररी एंदे विच दो जड़े चीजां है इंपॉ पूरी तरह ने प्रिवेंट कर दीता है शुरु शुरु देविच जड़ोरी रिट वी केवल जूडीशल एंड क्वैसी जूडीशल अथार्टीज दे अगेंस्ट ही हुन दी सी जिमेंसी पिछे वाली पड़ी सी पर 1991 देविच की हुन दा है एंदे विच सुप्रीम कोट सुना दिया है कि एस रिटनु भी ओनना एड्मिनिस्टेटिव अथॉरिटी दे अगेस्ट जारी किता जा सकते हैं जिनना ने कोई आहो जा कम किता होवे जो किसे व्यक्ति दे राइट्स नों अफेक्ट करें ठीक हैं बट नोट अगेस्ट प्राइवेट इंडिविजल और लेजिसलेटिव बॉडिज एनना दे अगेस्ट अनों ने इशु किता जा सकता समझ गए जी एकेड होजेगी फिर सर्श्यर होजेगी अगे चल दिया कोवरंटो दी गल कर दिया इस दा लिटरल मीनिंग होंदा है या बाइवट अथॉरिटी और वारंट ठीक है यानि तो अथॉरिटी की है एक ओट कदो जारी करेगा जदों उनने जदों मालों किसे पब्लिक ऑफिस दे विच कोई एहो जे परसन नों सीट मिल गी है कुरसी ते बिठा दिता गया है जेना कि उस कुरसी ते बैठन दिया लीगल टर्म्स नों क्वैलिफिकेशन नों पूरा ही नही जरूरी है पर उस कुरसी ते एक एहो जा इंसान बैठ गया जिन दे उपर पोच है किसी उनने पैसा वैसा दिता चेक कुछ चलाया और उन्हों सीट मिल गी ना ता उनने पेपर क्लियर किता सी ना ही उन ग्रेजुएट सिगा ठीक है यानि कि उन्दे को लोग क्वैलिफिके एक पर्ममानेंट करेक्टर दा हुँ ठीक है यानि कि किसे स्टेटे द्वारा बनाया गया हुँ Jimmy की सब्पीदान दे द्वारा बनाया गया हुँ एसलिए प्राइवेट ऑफिस जड़े हुन देनी या फिर जड़े मिनिस्टर ऑफिस उन दे है उनी आ सकते ठीक है ना अच्छा हुन मिनिस्टर ऑफिस दीज़ मैं आप एक्जांपल के लिए सकते है साध्डे देज़ जड़े प्राइम इनिस्टर है जदो ओहो मंत्राले वं आए या फे ना आए पर उन्ना दे अगेंस्ट ए नहीं एगा कि रिट दी अपील आग जूगी कि एन्ना ने जी उस परसन नो क्यों दे दिता राइट ता ए यानि कि जड़े मिनिस्ट्रियल ओफिस हुन्दे है उन्ना दे विच भी ए वाली रिट इशू नहीं हो सकती ते ना ही इक प्राइवेट ओफिस दी अगेंस्ट ठीके जी हाँ जी तर स्टुदेंट्स एथे जो सड़ा रिट्स वाला टॉपिक और आर्टिकल 32 एक कंप्लीट हो गया मैं आई हो